एक मई 2016 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने उजुवला योजना की सुरुआत की थे इसका उदेश महिलाओं और बच्चे को स्वास्थ खाना पकाने के इंधन तक पहुश प्रदान करके उनके स्वास्थ की रक्षा करना था जिससे लकडी, कोईला, गोबर जलाने जैसी प्रामपरी खाना पकाने की विधियों के कारण होने वाले इंडोर वायू प्रदूसन से जुड़े स्वास्थ खत्रों को कम किया जा सके बित्तिय बर्स 2016-17 में इस योजना को तीन भर्षों के लिए कुल आठ हजार क्रोर रुपे का वजट आवंटन किया गया था लेकिन इतने बड़र बजट के बाद भी योजना बिहार के दूर दर्राज वाले इलाकों में सफल नहीं है देखे सुपॉल जिला के गोट बरवरी पंचायत के कज्रा गाउं से बिवलंदू के अग्राउंड रिपोर्ट क्यों आपको गैस कनेक्शन मिला हुआ है मैं थ Yup क्या कहा उँ पर पतान कर्ली जदि नहीं म Lखिल अभी आफ खानाकैसे पकाते अं प्रिशांग चुलम लग आफटते हैं तुली म 2 कि दूर्ट पर पकाते हैं किया दिकते हो तिया उसे बहुत दिकते जहां आप इसके छी ने सुन गए चे आ दूया धुकुर रिचे बाल बचा खला गए ज़े प्रधानमंत्री उजवला युजद्ना के तहते ग्यास च्लेंडर आपको मिला है ज़े अवह गैंध ना अ ना भ तो अभी पर्धानमंत्री जी ने ग्यास सिलेंडर सस्ता किया है महला दिवस के दिन उसके बाद आप लोग ग्यास सिलेंडर भराए हैं नाय नाय भर वैचिये बहर महगा चे बहुत महगा है क्या दिकते होती है चुले से खाना बराने के छोट बच्चा से बच्चोंग दिया लाएचे म्रोह दियान लाएचे बचा बीमार ब्रड़े गासेजा। द्धोर के कारता है मैं भी हाना कैसे पकाते हैं ओते जलाबन पर जो पते आपरिसान होती है जलाबन पर खाणन वरामें तो आसकल ना बरन ऄंद ब्ण paralyze जालाबन हैं परिसान जेंशे आ जाल लाबन वो जलाबन तकीनिय का यावई तो गरीब केके दखाई चे जलाबन वार्षा गेटेम जलाबन भीज जेशे तो दिकत है चे तो कनांगा खायने बलेते यहाद दिकत चे और कॉन क्या परशानी दुहिया लागे छे बाल बचाहरान करे छे चलाप खना बन वेशे तो नगाबन से लाओन गया लाथे कोई से पकाते हैं स्थे बचा चोट एक खना में दिखते नहीं तो जलाबन के दिख्वाच से तो पकाते चुलावे खना पकाते हैं आप एधन कीये थे आप हैं क्या कहा हो हां से कोणों ख़बर निकिल या मांग करते अपने देखा कि किस तरह से गाउं में महिलाओं को जुवला यूजना का लाब नहीं मिल रहा है और आज भी ये महिलाएं अपने घर के लिए खाना बनाने में लकड़ी कोईला गोवर का ही इस्तेमाल कर रही है जब यूजना साल 2016 में शुरू की गई तब इसका बजट में आठ यार क्रोर रुपे का वंटन किया गया था लेकिन इसके बाद साल दर्शाल इस यूजना के बजट में लगतार कमी आई है वित्यवाद 23-24 में यूजना का बजट मात्र एक लाक रुपिया है ऐसे में आखिर कभ इन महिलाओं को इस यूजना का लाब मिल पाएगा या एक बड़ा सवाल खाड़ा होता है आपको हमारी ये पूरी ग्राउंड रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं साती इस तरह के तमाम खबरों को देखने के लिए डेमोक्रेटिक चर्खा को जरूर सब्सक्राइब करें धर्नेवाद